Hello friends, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग ठीक होंगे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपके Assignemnt के Status के बारे में। अगर आप भी अपने Assignemnt का Status चेक करना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों, बिना देरी करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, यदि आपने भी अपने Assignemnt मार्च में, अप्रैल में या फिर जून में या फिर मई में सबमिट किए थे तो ये वीडियो आपके लिए है, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स का कहना है कि हमने Assignemnt इतनी जल्दी सबमिट कर दिए थे पर Assignemnt का Status अभी तक नहीं आया है। Assignemnt का Status कब तक आता है, मतलब कि Assignemnt के Status, मतलब कि जो आपके Assignemnt के Marks है वो कब तक अपडेट किए जाते हैं। तो आपके Assignemnt के जो Marks हैं वो अपडेट होने में कम से कम तीन चार महीने लग जाते हैं। वैसे तो आपके जो Assignemnt के Marks हैं वो आपके एग्ज़ाम के Marks जब आते हैं, जब आपके एग्ज़ाम हो जाते हैं, एग्ज़ाम के Marks आते हैं, वैसे ही आपके Assignemnt के Marks भी अपडेट कर दिए जाते हैं। अब ये आपको पता कैसे चलेगा, तो यहाँ पर साफ-साफ लिखा हुआ है कि यहाँ पर बताया गया है कि जब आपके यहाँ पर बताया है marks of the Assignemnt submitted will be reflected only with the T June 2022 result grade card. जब आपके जून 2022 के एग्ज़ाम का रिजल्ट ग्रेड कार्ड में अपडेट कर दिया जाएगा तो वैसे ही आपके Assignemnt के Marks भी ग्रेड कार्ड में अपडेट कर दिए जाएंगे। आपको कैसे पता चलेगा कि आपके Assignemnt सबमिट हो गए हैं या नहीं हुए हैं, तो आपको Assignemnt के पोर्टल पे आना है। इसका लिंक आपको मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। यहाँ पर आपको सबसे पहले क्या करना है, अपना इनरोलमेंट नंबर, प्रोग्राम और सबमिट करना है। सबमिट करते ही यहाँ पर आएगा कि आपके Assignemnt सबमिट हो गए या नहीं। अगर सबमिट हो गए हैं तो यहाँ पर check grade card status for detail आएगा, मतलब कि आपको ग्रेड कार्ड में जाना है, अपने Assignemnt का Status चेक करना है। या फिर यहाँ पर लिखा होगा रिसीव्ड एंड इन प्रोसेस, इसका मतलब ये है कि आपके Assignemnt रिसीव्ड हो चुके हैं, बस उनके जो Marks हैं वो आना बाकी है। तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, इसके लिए आपको ग्रेड कार्ड status चेक करना होगा। आपको IGNOU के ग्रेड कार्ड status में जाना होगा, वहाँ पर आपको IGNOU के थ्योरी के Marks और Assignemnt के Marks दोनों देखने को मिल जाएंगे। अगर आपको IGNOU के ग्रेड कार्ड का Status चेक करना नहीं आता है तो आप मेरी ये वीडियो देख सकते हैं जिसमें आपको बताया गया है कि आप IGNOU के Marks जो हैं वो कैसे चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों, I hope आपको समझ आ गया होगा कि आपको Assignemnt के Marks कैसे चेक करने हैं और आपको थ्योरी के Marks कैसे चेक करने हैं। इसके बाद आपके जो Assignemnt के Marks हैं वो आपके एग्ज़ाम के बाद ही आते हैं, क्योंकि इससे दो तीन महीने का टाइम लग जाता है, कभी-कभार इसमें ज़्यादा टाइम भी लग जाता है। आपके Assignemnt वही आपके एग्ज़ाम अभी चल रहे हैं जून 2022 के, आपके एग्ज़ाम पाँच सितंबर तक चलेंगे। तो जैसे ही आपके एग्ज़ाम ख़त्म हो जाएंगे और आपके एग्ज़ाम का रिजल्ट आ जाएगा, वैसे ही आपके Assignemnt का रिजल्ट भी वेबसाइट पर अपडेट कर दिया जाएगा। इसके साथ साथ बहुत सारे स्टूडेंट्स का ये भी कहना है कि हमारे Assignemnt अगर अपडेट नहीं होते हैं तो हमें क्या करना है। तो यहाँ पर जैसा कि आप देख रहे हैं, यहाँ पर लिखा हुआ है कि अगर आपके Assignemnt सबमिट नहीं होते हैं तो आपको मेल करना है। यहाँ पर लिखा है कि पर मेल करने के लिए आपके पास एक रिसिप्ट होनी चाहिए जब भी आप मेल कर सकते हैं। तो बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जिन्होंने मेल के थ्रू या फिर उन्होंने बाई कोरियर या कैसे भी उन्होंने असाइनमेंट या गूगल फॉर्म के थ्रू सबमिट किया है, तो उनके पास रिसिप्ट तो है नहीं, तो आपने जो स्क्रीनशॉट लिया होगा या जो आपके पास रिस्पॉन्स आया होगा वही आपकी रिसिप्ट है, उसी के थ्रू आपको IGNOU को मेल करना है अगर आपके Assignemnt के Marks Update नहीं होते हैं। पर ये आपको जब करना है जब आपके Assignemnt के Marks Update नहीं होंगे। अभी आपको वेट करना है आपके एग्ज़ाम होने तक। जब आपके एग्ज़ाम हो जाएंगे इसके बाद आपके जो Assignemnt के Marks हैं वो धीरे-धीरे वेबसाइट पर अपडेट कर दिए जाएंगे। तो दोस्तों I hope आपको video समझ आई होगी। दोस्तों video अच्छी लगी हो तो video को लाइक करें, अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और channel को subscribe करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।